हेलो एवरीवन, पिछले पाँच से छः दिनों में मैंने एक भी लेखपाल से रिलेटेड वीडियो नहीं बनाया, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि डेली डेली कोई इन्फॉर्मेशन नहीं आती है, ठीक है। तो आज यूपी लेखपाल 2022 से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन निकल करके सामने आ रही हैं। जैसे कि ये बताया जा रहा है कि आप लोगों का रिजल्ट जो है वो कब तक आ सकता है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग रिजल्ट के बारे में। तो देखिए, हम लोगों का जो रिजल्ट था वो दिवाली के बाद में आने को बताया जा रहा था, लेकिन अब क्या हो गया है कि एसटीएफ जो है वो इस पर जांच कर रही है कि हाँ किस तरीके से कितने संदिग्ध इसके अंदर शामिल हैं। तो इस वजह से हम लोगों का रिजल्ट जो है वो दिवाली के बाद में आएगा और साथ ही साथ जो हमारा रिजल्ट है वो नवंबर के फर्स्ट वीक में आने की पूरी पूरी चांसेस बताए जा रहे हैं कि हाँ जब एसटीएफ अपनी जांच पूरी कर लेगी तो नवंबर के फर्स्ट वीक में हमारा रिजल्ट जो है वो जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर आप लोग अपने रिजल्ट का वेट कर रहे हैं कि रिजल्ट आपका कब आएगा, तो आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग नवंबर के फर्स्ट वीक के बाद में ही अपने रिजल्ट देखें कि हाँ इस समय तक मेरा रिजल्ट आ सकता है, क्योंकि इससे पहले आने की संभावना जो है वो बहुत कम आ, कम है। क्योंकि जितने भी लोगों से मैंने पता किया है, कुछ एक दो लोग जान पहचान के हैं वहाँ पर, विभाग में नाम लेना सही नहीं होगा, तो उन्होंने यही बताया कि नवंबर के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आने की संभावना है। अब देखिए क्या बता रहे हैं कि expected cut off after fifteen thousand scammers. तो देखिए हर जगह आप लोग यही देख रहे होंगे कि हाँ मतलब पंद्रह हज़ार का स्कैमर बैठे थे इसमें, तो उसके बाद में अब आपकी कट ऑफ क्या रह सकती है। तो देखिए ये तो आप लोगों को उससे पता चल सकता है कि उन्हें किस हिसाब से कट ऑफ दी गई, मतलब उनके पास में जो आंसर की थी वो कितनी ज़्यादा उन्हें मतलब अच्छे से तैयार थी या कितने बड़े स्तर पर धांधली हुई, ये तो कट ऑफ आप ही लोग जान सकते हैं। लेकिन हाँ जहाँ तक अनुमान लगाने की बात जा रही है तो देखिए कोई आपको कुछ भी कहे या आपको कितना भी बरगलाए, लेकिन जहाँ तक उम्मीद बन रही है कि अगर ये scammers बाहर नहीं होते हैं, मतलब जो ये पंद्रह हज़ार स्कैमर उसके अंदर है, तो यूआर की कट ऑफ तो 80 प्लस जाना तय है। हालांकि अब कई यूट्यूबर्स आप लोगों को अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में फंसाएंगे और बोलेंगे नहीं ऐसा कुछ नहीं है, अभी भी 80 प्लस बताने वाले बहुत गलत कह रहे हैं, तो वो अभी भी आपको कट ऑफ बताएंगे कि हाँ इक्कीस हज़ार बच्चे निकल जाएंगे, इधर निकल जाएंगे, इक्कीस हज़ार उधर निकल जाएंगे, तो बचेंगे ही कितने। तो आपसे कहेंगे कि इक्कीस हज़ार बच्चे अभी ये सारी भर्तियाँ आने वाली उसमें निकल जाएंगे। तो देखिए ये बात समझ लीजिए कि जो scammers हैं ये पंद्रह हज़ार, ये हर जगह तो पैसे दे के बैठे नहीं होंगे। अगर ऐसा ही होता, अगर इन्हें पैसे से ही सिलेक्शन होना होता तो ये अब तक ले चुके होते। आठ दस लाख रुपए आप लोग भी जानते हैं कोई कम नहीं होते हैं, पता नहीं कैसे ये लोग दे लेते हैं, लेकिन फिर भी इनके अंदर साहस तो होता ही है देने का। तो हाँ ये मान सकते हैं कि इक्कीस हज़ार जो ये सिलेक्ट होंगे उसके बाद कट ऑफ नीचे आ सकती है। और आप लोगों की कट ऑफ ये है कि हाँ नीचे आ सकती है, लेकिन जो वही जो बता रहे हैं पंद्रह हज़ार scammers की वजह से जो तिरासी चौरासी प्लस जाने वाली थी कट ऑफ, वो अब क्या हो जाएगी, यूआर की 80 प्लस जा कर के रह जाएगी। लेकिन ये तो आप लोगों को खुद भी मन में पता होगा कि हाँ यूआर की कट ऑफ जो है वो 80 प्लस जाने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। और ज़्यादा कुछ अंतर नहीं रहेगा। और यहाँ तक कि ओबीसी जो है ये भी तकरीबन नज़दीक एट्टी माइनस समझ लीजिए, थोड़ा सा माइनस समझ लीजिए, तो एट्टी से हल्की सी नीचे रह सकती है कट ऑफ, ऐसी ही संभावना है कुछ। देखिए वर्तमान जो परिस्थितियाँ हैं और जो सच्चाई है उससे आप लोग विमुख ना हों। आप लोग खुद ही जानते हैं कि एसटीएफ जो है वो अपनी तरफ से बहुत अच्छा काम कर रही है। उसके उसने जितना काम किया है वो अब तक का सबसे बेस्ट काम किया है। आज तक किसी भी सरकार, कितनी भी सरकार रही हो, आपने देखा होगा भर्तियाँ की भर्तियाँ हो जाती थी लेकिन कभी जांच नहीं होती थी। फर्स्ट टाइम जब से मैंने मतलब एग्ज़ाम दिए हैं या मैंने देखे हैं तो फर्स्ट टाइम मैं ये देख रहा हूँ कि हाँ कम से कम जो है कि इस बार पकड़े जा रहे हैं। और मेरा भी यही मानना है कि देखिए री एग्ज़ाम किसी भी चीज़ का सॉल्यूशन नहीं होता है। सबसे पहले अगर देखा जाए तो ये पंद्रह हज़ार scammers पकड़े जाना ज़रूरी है, क्योंकि अगर री एग्ज़ाम हो जाएगा तो क्या मतलब रह जाएगा कि फिर से ये सब के सब बैठेंगे उसमें। और जाहिर सी बात है जब से यूपीएसटीएफ की कार्रवाई चली है इन्हीं पंद्रह हज़ार में से काफ़ी लोग उछल उछल के बस दो ही तीन बातें कह रहे हैं, या तो सरकार चेंज कर दो और या दूसरी बात कह रहे हैं कि या तो री एग्ज़ाम होना चाहिए। अरे भाई जब जांच हो रही है तो अब तुम पकड़े जाओगे तो उसमें री एग्ज़ाम होने की क्या बात है, ठीक है। तो मैं सभी लोगों से यही कहूँगा कि जितना भी हो सके hashtag support S T F जो है वो लिखें, ठीक है। और पंद्रह हज़ार के पंद्रह हज़ार ये जो एस टी एफ हैं, लोग हैं scammers, देखिए एस टी एफ इन्हें छोड़ेगी तो बिल्कुल नहीं। अगर उसने इतना काम किया है कि सभी की लिस्ट बनाई है तो आप लोगों में से जितने भी लोग हैं लगातार पकड़े जा रहे हैं और ये लोग भी बचेंगे नहीं। और इन लोगों को ज़िंदगी भर के लिए जो है वो ब्लैकलिस्ट कर देना चाहिए, ठीक है। इन लोगों को आगे भविष्य में होने वाली कोई भी परीक्षा जो भी आयोजित होगी उसमें इन्हें बैठने की कदापि अनुमति नहीं देनी चाहिए, ठीक है। तो आज की यही अपडेट थी कि आपका रिजल्ट जो है वो नवंबर के फर्स्ट वीक में आ सकता है और आपकी कट ऑफ जो है उसमें यूआर की कट ऑफ 80 प्लस जाने की पूरी पूरी संभावना है, ठीक है। तो आगे कोई भी अगर अपडेट होता है तो उससे रिलेटेड हमारे चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा। तब तक के लिए बाय बाय।